दोस्तों, आज हम जानेंगे दुनिया की मशहूर कार कंपनी Bugatti के बारे में। दोस्तों, Bugatti कंपनी की गाड़ियाँ पूरी दुनिया में हाई परफॉर्मेंस और सबसे तेज गति के भागने वाली गाड़ी से नाम से पहचानी जाती है। Bugatti के गाड़ियों का ड्राइव परफॉर्मेंस बहुत ही लाजवाब होता है और Bugatti के गाड़ियों का डिज़ाइन भी बहुत लाजवाब होता है। एंटोर Bugatti ये वही व्यक्ति हैं जो Bugatti Car कंपनी के फाउंडर है। इन्होंने ही Bugatti Car का निर्माण किया है और एंटोर Bugatti का जन्म पंद्रह सितंबर अठारह सौ इक्यासी को इटली देश में स्थित मिलन शहर में हुआ था। उनकी मृत्यु 21 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को फ्रांस में हुआ था। दरअसल एंटोर कलाकारों के घर में तराखू रखते थे। उनके पिता कार्लो Bugatti ज्वेलर्स और फर्नीचर पर डिजाइन करने का काम करते थे। एंटोर Bugatti के परिवार के ज़्यादा लोग आर्टिस्ट थे, इसलिए Bugatti Car की डिजाइन पहले से ही आकर्षण थी। दोस्तों, Bugatti Car की शुरुआत होती है। दोस्तों, Bugatti कंपनी की गाड़ी आज अपनी खूबियों की वजह से ही मशहूर है, लेकिन Bugatti का मशहूर होने का सफ़र इतना आसान भी नहीं था। Bugatti Car का ये सफ़र बड़ा ही संघर्ष भरा था। एक टाइम पे तो Bugatti कंपनी की हालत इतनी ख़राब हुई थी कि वो बंद होने के कगार पर थी। Bugatti कंपनी की स्थापना आज से करीब 110 साल पहले 1909 में इटली के देश में स्थित मलेशिया शहर में हुई थी, लेकिन लोगों तक Bugatti की गाड़ियाँ उन्नीस सौ उन्नीस में साल के बाद तेज़ी से पहचानना चालू हो गई थी। ये गाड़ियाँ लोगों तक इसलिए तेज़ी से पहुँच रही थी क्योंकि पंद्रहवें पेरिस मोटर थी जो एंटोर Bugatti अपनी तीन गाड़ियाँ लोगों के सामने पेश की थी। उसमें से पहली गाड़ी Bugatti टाइप थर्टी बेलिस्का स्पोर्ट रेसिंग के नाम से इस गाड़ी का मॉडल रेसिंग कार से काफ़ी मिलता जुलता था और बाकी दो गाड़ियाँ जिनका नाम Bugatti टाइप 22 और Bugatti टाइप 23 उसके बाद आगे चलकर Bugatti की गाड़ियों ने रेसिंग जगत में बहुत नाम कमाया है। उसमें कई बार Bugatti कंपनी की गाड़ियों ने रेसिंग जगत में ग्रैंड प्रिक्स मोटर रेसिंग में जीत हासिल की है। उस रेसिंग जगत में Bugatti टाइप 35 नामक कार को अभी भी सबसे ज़्यादा रेसिंग जीतने वाली कार माना जाता है। Bugatti के लिए टाइप 35 नामक कार ने उस टाइम में लगभग 2000 रेस जीती थी। कुछ साल बाद एंटोर Bugatti ने एरोप्लेन रेसिंग में भी बिजनेस करने की कोशिश की थी और तब उन्होंने Bugatti हंड्रेड पी नाम का प्लेन बनाया था, लेकिन दुर्भाग्य से वो प्लेन कभी भी उड़ नहीं सका। लेकिन उसके बाद एंटोर Bugatti ने ट्रेन बनाने की कोशिश की थी, तब उन्होंने एक ट्रेन का निर्माण किया और उस ट्रेन का नाम Bugatti ऑटो रेल कार रखा गया।
उसके बाद साल 1925 में Bugatti टाइप 36, साल 1929 में Bugatti टाइप 45, साल 1939 में Bugatti का निर्माण किया था। इस तरह इतनी सारी गाड़ियाँ लोगों के सामने लाने के लिए बाद में कंपनी बहुत फायदे में जा रही थी। लेकिन 1939 में एंटोर Bugatti के बेटे जॉन Bugatti अचानक से मौत हो गई थी। जॉन उस समय Bugatti टाइप 57 मॉडल की टेस्टिंग कर रहे थे। इस घटना से कंपनी के स्थापक एंटोर Bugatti को बहुत बड़ा झटका लगा। इससे Bugatti कंपनी घाटे में जाने लगी थी। जब दूसरा वर्ल्ड वार खत्म हो रहा था तब तक कंपनी को बहुत बड़ा नुकसान हो गया था। कंपनी बहुत ही ज़्यादा घाटे में जा रही थी। लेकिन बाद में एंटोर Bugatti ने इस परेशानी से निपटने के लिए एक नई गाड़ी की सीरीज बनवाने की सोची और Bugatti टाइप 43 नामक कार बनवाई। लेकिन उनका ये निर्णय बहुत ही बुरा साबित हुआ क्योंकि Bugatti टाइप 43 नामक कार सिर्फ पाँच ही बनाई जा सकती थी। उसके बाद 1947 में Bugatti स्थापक एंटोर Bugatti की मृत्यु हो गई थी। इसी वजह से कंपनी की स्थिति और भी खराब हो गई थी। जो कंपनी कुछ साल पहले बहुत ही ज़्यादा फायदे में रहती थी, आज वो कंपनी एंटोर Bugatti की मृत्यु के खत्म होने के कगार पर थी। इससे कंपनी 1952 में अपने सारे काम काज बंद करने का फैसला किया। उसके बाद कंपनी ने फिर से बाजार आने के लिए कई सारे प्रयास किए, लेकिन कभी सफल नहीं हुए। आखिरकार Bugatti की वापसी 1987 में हुई थी, जब इटली के व्यापारी रोमन आर्टिऑयल ने खरीद लिया। उसके बाद फिर से एक बार Bugatti की वापसी की तैयारी चालू हो गई थी। 1988 में इटली में मॉडर्न शहर में Bugatti ने एक नया प्लांट शुरुआत की गई थी, इसलिए Bugatti के आने वाली गाड़ियों पर लोगों की चर्चा शुरू हो गई थी। और इस प्लांट में बनाया गया पहला मॉडल Bugatti 110 GT था और आगे चलकर वैक्सन वैगन ने Bugatti कंपनी को खरीद लिया। Bugatti का वैक्सन वैगन कंपनी के साथ मिल इस बात का दावा था कि Bugatti उन तमाम ऊंचाइयों पर पहुंचेगी जिसका वे हकदार है। इसके बाद Bugatti कंपनी ने 2005 में Bugatti वेरॉन नाम की कार लोगों के सामने लाई, जिसको लोगों ने बहुत ही ज़्यादा पसंद किया। Bugatti Veyron कार 2005 से 2015 तक कार प्रेमियों में बहुत ही ज़्यादा पसंद करने वाली कार बन गई। फरवरी 2015 में Bugatti ने आखिरी वेरॉन कार बेची थी। उसके बाद Bugatti सिरोन पर काम करना शुरू किया। Bugatti सिरोन को 2016 में जेनवा मोटर शो के लोगों के सामने लाया गया था। दोस्तों, इसके बाद Bugatti Car कंपनी ने कभी भी पीछे मुड़कर नहीं देखा।